स्वागत आप लोग हमारे YouTube channel VISHAL BAINSLA में। आज आप लोगों को parvej khan की फाइनल रेस दिखाने जा रहा हूं। एनसीए चैंपियनशिप में ट्रैक इवेंट के फाइनल के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय बन गए। वीडियो देखने से पहले एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। राष्ट्रीय खेलों के स्वर्ण पदक विजेता parvej khan Boston में संयुक्त राज्य अमेरिका की एनसीए चैंपियनशिप में एक मील ट्रैक इवेंट के फाइनल में सातवें स्थान पर रहे, जो दुनिया की सबसे प्रतिस्पर्धी कॉलेजिएट प्रतियोगिताओं में से एक है। खान शनिवार को चार मिनट दिल तीन पॉइंट जीरो पाँच सेकंड का समय लेकर सातवें स्थान पर रहे। एनसीए चैंपियनशिप में ट्रैक इवेंट के फाइनल के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय बन गए। 19 वर्षीय भारतीय ने प्रारंभिक दौड़ में तीन मिनट सैंतीस नौ गए सौ छब्बीस सेकंड का समय लेकर तीसरा स्थान हासिल किया। हरियाणा के मेवात क्षेत्र के एक किसान परिवार से ताल्लुक रखने वाले खान ने गांधीनगर में 2022 के राष्ट्रीय खेलों में तीन सौ नाइन के नए व्यक्तिगत सर्वश्रेष्ठ के साथ 1500 मीटर का स्वर्ण पदक जीता था। एक मील की दौड़ हालांकि भारत में कम लोकप्रिय है, विश्व स्तर पर बहुत महत्व रखती है। यह एक ऐसी दूरी है जो गति और सहनशक्ति दोनों की मांग करती है, एक एथलीट की क्षमता की सच्ची परीक्षा। हालांकि यह ओलंपिक या विश्व चैंपियनशिप कार्यक्रमों का हिस्सा नहीं है, फिर भी मील दौड़ का अपना आकर्षण है जो उन एथलीटों को आकर्षित करता है जो अपनी सीमा से आगे बढ़ना चाहते हैं। parvej khan उन चुनिंदा भारतीय एथलीटों के समूह में शामिल हो गए हैं जिन्होंने एनसीए चैंपियनशिप जीती है। तेजस्विन शंकर, मोहिंदर सिंह गिल और विकास गौड़ा जैसे नाम कॉलेजिएट खेलों के इतिहास में गूंजते हैं। उनके स्वर्ण पदकों ने परवेज के ऐतिहासिक क्षण का मार्ग प्रशस्त किया। मेवात के खेतों से एनसीए के ट्रैक तक की उनकी यात्रा हम सभी को प्रेरित करती है। वह जिस मील तक दौड़ा वह सिर्फ एक दूरी नहीं है, यह आकांक्षाओं को जोड़ने वाला एक पुल है। अगर आप लोग पारवेज की अगली वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे YouTube channel VISHAL BAINSLA को जरूर सब्सक्राइब करें और हाँ, वीडियो को लाइक जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।